नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ग्लोबल Atomy नेटवर्क में और team warrior biggest team of India में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Atomy का जो प्रोडक्ट है Spirulina, ठीक है। Spirulina में जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं, इसके जो भी बेनिफिट्स हैं हमारे बॉडी को जो ये करता है, और ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं इसमें, और इसमें वीडियो में जो भी डिस्कस करेंगे उसके बारे में आपको पूरा बताया जाएगा इस वीडियो में। तो आगे बढ़े उससे पहले जो हमारे नए यूजर्स हैं उसको Atomy के Products के बारे में, प्लान्स के बारे में जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं तो कृपया करके आप इस चैनल को पहले सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है दोस्तों, जो हमारे नए यूजर्स हैं ताकि उनको latest information time to time मिलती रहे। Thank you मेरे बस दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। Spirulina कैसे काम करता है हमारी बॉडी में, और ये हंड्रेड परसेंट प्योर Spirulina है जो कि नेचुरल क्लोरोफिल, क्लोरोफिल का नाम आपने सुना होगा। क्लोरोफिल क्या होता है कि जो हरे पौधे होते हैं वो एक प्रक्रिया होती है उनकी अपना भोजन पकाने की, तो उसमें जो भी भोजन पकाते हैं वो क्लोरोफिल के माध्यम से अपना भोजन लेते हैं। जितने भी प्लांट्स होते हैं उनमें क्लोरोफिल नाम का पाया जाता है नेचुरल, तो उस क्लोरोफिल के द्वारा ही वो अपना भोजन पकाते हैं, जो भी हरे पौधे जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं, ठीक है। तो ये जो क्लोरोफिल जो नेचुरल होता है उसके थ्रू ये इसका जो भी बनाने का है उसके थ्रू इसका निर्माण होता है Spirulina का, ठीक है। नेचुरल तरीके से इसका निर्माण होता है, इसमें कोई हम अपने तरीके से इसमें बनाते नहीं, यानी कि आर्टिफिशियल नहीं है, ये जो नेचुरल क्लोरोफिल ही होता है उसके द्वारा ये बनाया जाता है। और इसमें 120 कैप्सूल होते हैं, एक कैप्सूल का जो वजन है वो 400 मिलीग्राम्स होता है, ठीक है। 120 कैप्सूल्स होते हैं, टोटल 48 ग्राम वेट होता है। और जो प्योर Spirulina का जो बेनिफिट्स है हमारे बॉडी को उसके बारे में हम बताएंगे, ठीक है। ये जो Spirulina जो होता है इसमें माइक्रो ब्लू ग्रीन जो फ्रेश वाटर में एल्गा होता है, जो ब्लू ग्रीन एल्गा होता है वो पाया जाता है फ्रेश वाटर में, ठीक है। तो इसमें सबसे ज़्यादा ब्लू ग्रीन एल्गा होता है, और ब्लू ग्रीन एल्गा का फंक्शन होता है कि वो पानी के अंदर जो हरे कलर का ब्लू ग्रीन एल्गा होता है वो सालों साल वो चलता रहता है, वो कभी मरता नहीं है। तो ये इसकी खासियत है। तो अगर अब इसको हम लेंगे तो हमारे जो सर्वाइविंग बेनिफिट्स हैं बॉडी के वो बढ़ते रहेंगे इससे, ठीक है, काफ़ी। तो Spirulina is the longest surviving micro blue green fresh water alga, ठीक है, एक प्रकार से एक ब्लू ग्रीन एल्गा है, ठीक है। Grow and thrives in tropical alkaline water, जो ट्रॉपिकल अल्कलाइन वाटर होता है उसके अंदर ये बढ़ता है, वहाँ पे इसको उगाया जाता है पानी के अंदर, ठीक है। ये सुपर फूड है, coined as the best source of protein, protein का सबसे बेस्ट सोर्स है Spirulina, ठीक है। कंटेन्स अबाउट 60% प्रोटीन, और इसके अंदर 60% प्रोटीन होता है, 60% बहुत ज़्यादा होता है।
It consist of nutrients essential for supporting human life. जो हमारी ह्यूमन लाइफ में जो प्रोटीन हमारे बॉडी के लिए ज़रूरी होता है तो उसको सपोर्ट करता है। जितना भी प्रोटीन है वो हमें इससे मिलता रहेगा और हमारी बॉडी को सपोर्ट रहेगा प्रोटीन का। Announce as the food for the future by W H O and F A O. W H O World Health Organization and Food and Agriculture Organization, जो पूरे वर्ल्ड की सबसे बड़ी संस्था है, इन्होंने इसको नाम दिया है future food of the human being life, ठीक है। Distributed by UNICEF for under nourished children. जो बच्चे जिनका पोषण सही तरीके से नहीं होता है उनको यूनिसेफ के द्वारा ये प्रदान किया जाता है। यूनिसेफ जो भी इंटरनेशनली ऑर्फान चिल्ड्रन होते हैं और जिनका जो पोषण अच्छे तरीके से नहीं होता है तो ये उनमें ये डिस्ट्रीब्यूट करवाते हैं। Spirulina का प्रोडक्ट भी एक है और नासा से अप्रूव्ड है ये। Potential food for space travel, जो साइंटिस्ट ऊपर स्पेस में ट्रेवल्स करते हैं उनके लिए ये बहुत ही कारगर फूड साबित हुआ है और वो इस फूड को लेकर के जाते हैं स्पेस में और यूज़ करते हैं साइंटिस्ट, ठीक है, जो भी स्पेस वॉकर होते हैं, अंतरिक्ष में जाते हैं। Atomy 100% प्योर Spirulina में जो नेचुरल न्यूट्रिशन होता है उसके बारे में बताऊंगा। इसमें 30 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड पर ये इसका निर्माण किया जाता है और पीएच लेवल जो है इसका 9 से 11, ठीक है। Spirulina can only tolerate 30 to 40 degree centigrade, ठीक है, 30 से 40 डिग्री का टेम्परेचर होता है उस पर ये सर्वाइव भी करता है और पीएच जो लेवल है उसका 9 से 11 होता है। It is an honest and reliable ingredients cultivated from clean sea. Clean sea के अंदर ये बिल्कुल रिलायबल तरीके से बनाया जाता है। डाइजेशन रेट 95%, जो अगर आप Spirulina लेंगे तो इसका जो डाइजेशन है आपकी बॉडी में 95% तक ये आपका बॉडी इसको डाइजेस्ट कर जाता है, ठीक है। और because of इसकी जो सेल मेम्ब्रेन है वो पैक्टिन की बनी होती है जो कि सोल्यूबल डाइटरी फाइबर है, एक प्रकार का फाइबर होता है जो कि सोल्यूबल होता है ईजिली आपके बॉडी में। और ये Spirulina के जो डाइजेशन के रेट को 95% और मोर तक इसको इंक्रीज कर देता है, आपकी बॉडी इसको डाइजेस्ट कर सकती है ईजिली। फूड फॉर फ्यूचर क्यों कहा जाता है इसको? क्योंकि बेस्ट सोर्स ऑफ प्रोटीन होता है और इसमें 60 से 70% प्रोटीन की मात्रा होती है और 60 प्रकार के डिफरेंट काइंड्स के न्यूट्रिएंट्स इसके अंदर पाए जाते हैं। Proteins, carbohydrates, lipids, dietary fibre, vitamins, minerals, ठीक है। एक प्रोडक्ट के अंदर इतनी चीज़ें मिल रही हैं आपकी बॉडी को, तो ये हमारी बॉडी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। और 18 टाइप्स के इसमें अमाइनो एसिड्स होते हैं, 15 टाइप्स के फैटी एसिड्स होते हैं, तो 13 टाइप्स के इसमें मिनरल्स होते हैं और 12 टाइप्स की विटामिन्स होती हैं इसमें और 5 टाइप्स के एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं दोस्तों, ठीक है। और Atomy का जो 100% प्योर Spirulina होता है उसके क्वालिटी इंग्रेडिएंट्स में इसके बारे में कुछ ब्रीफ में बताया गया है कि उन्नीस सौ तिरासी से ये एक सेलेक्टेड इंग्रेडिएंट्स है जो कि आर एन डी के द्वारा इम्प्रूव किया गया है और इसको जो 3,60,000 स्क्वायर मीटर का जो फार्म का जो एरिया है वहाँ पे इसको बनाया जाता है, उगाया जाता है पानी के अंदर, अल्कलाइन वाटर के अंदर, और वो लोकेटेड है कोना हवाई में, साउथ कोरिया में, ठीक है। Cultivation environment located in कोलिया कोना हवाई, हवाई के अंदर इसका वो एक आइसलैंड है छोटा सा, clean ocean and forest type का एक उन्होंने बना रखा है अपना। और कालिया कोना का जो बोस्ट है crystal clear sea water rich in mineral, और जो कि वो एरिया है वो उसमें मिनरल्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है, उस एरिया में। तो स्पेशली डिजाइन करके इन्होंने वहाँ से ये प्रोडक्शन वहाँ से करते हैं इसका Spirulina का, ठीक है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं दोस्तों? स्किन के लिए इसके बेनिफिट्स हैं सिग्निफ सिग्निफिकेंटली रिड्यूस रिंकल्स, आपके जो शरीर पे जो बॉडी पे रिंकल्स पड़ते हैं उसको रिड्यूस करता है और स्किन की एलास्टिसिटी को बढ़ाता है ये। और एंटीऑक्सीडेंट बेनिफिट क्या क्या है? Reduction of intracellular oxidative stress through direct antioxidant and antioxidant enzyme activity, जो भी एंटीऑक्सीडेंट एंजाइम एक्टिविटीज होता है उनके लिए बेनिफिट्स करता है, ठीक है, उनके लिए बेनिफिट होता है। और odour free plant based capsule, इसका जो कैप्सूल है उसको आप ले सकते हैं वेरी इजीली, एक कैप्सूल दिन में दो बार विद वाटर, नॉर्मल वाटर के साथ आप ले सकते हैं इसको। और ये जो कैप्सूल्स है वो प्लांट बेस्ड कैप्सूल है, odour free capsules for easy intake, और हंड्रेड परसेंट प्योर Spirulina है इसके अंदर, ठीक है। और जो कि एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है Atomy का, हेल्थ का एक सप्लीमेंट्स है, ये दवाई नहीं है दोस्तों, हेल्थ का एक सप्लीमेंट्स है। सप्लीमेंट्स आपकी बॉडी के मेटाबॉलिज्म के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, तो वो काफ़ी अच्छे रहते हैं जो हेल्थ के सप्लीमेंट्स होते हैं, अलग अलग कंपनियों के आ रहे हैं, लेकिन जो Atomy का Spirulina है काफ़ी अच्छा है और बेस्ट एग्जाम्पल है आपकी बॉडी के लिए। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और हमारी Atomy Team Warrior के साथ जुड़ने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको मोबाइल नंबर दिए गए हैं। और आपको Atomy Team Warrior के एजुकेशन System का ऑल ओवर इंडिया इंटरनेशनली पूरा सपोर्ट मिलेगा आपकी और आपकी टीम को। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।